बहिष्प्रज्ञो विभुर्विश्वो अन्तःप्रज्ञस्तु तैजसः। घनप्रज्ञ तथा प्राज्ञ एक एव त्रिधा स्मृतः। दक्षिणाक्षिमुखे विश्वो मनास्यन्तस्तु तैजसः। आकाशे चरति प्राज्ञ त्रिधा देहे व्यवस्थितः। विश्वो हि स्थूलभुग्नित्यं तैजसा प्रविविक्तभुक्। आनन्दभुक्तथा प्राज्ञ त्रिधा भोगं निबोधत। स्थूलं तर्पयते विश्वं प्रविविक्तं तु तैजसम्। आनन्दश्च तथा प्राज्ञं त्रिधा तृप्तिं निबोधत। त्रिषु धामसु यद्भोज्यं भोक्ता यश्च प्रकीर्तितः। वेदितुम् उभयं यस्तु स भुञ्जानो न लिप्यते। प्रभव सर्वभावानां सतामिति विनिश्चयः। सर्वं जनयति प्राणः चेतोंशून् पुरुष पृथक्। प्रभव सर्वभावानां सतामिति विनिश्चयः। सर्वं जनयति प्राणः। प्रा सर्वं जनयति प्राणः। चेतोंशून् पुरुष पृथक्। विभूतिं प्रसवं त्वन्ये। मन्यन्ते सृष्टिचिन्तकाः। स्वप्नमायास्वरूपेति। स्वप्नमायास्वरूपेति। सृष्टि अन्ये विकल्पिता। विभूतिं प्रसवं त्वन्ये। मन्यन्ते सृष्टिचिन्तकाः। स्वप्नमायास्वरूपेति। सृष्टि अन्ये विकल्पिता। सृष्टि अन्ये विकल्पिता। सतां विद्यमानानां स्वेन विद्याकृतनामरूपमायास्वरूपेण सर्वभावानां विश्वतैजसप्राज्ञभेदानां प्रभवः उत्पत्तिः। वक्ष्यति च वन्ध्यापुत्रो न तत्त्वेन मायया वापि जायते इति। यदि असताम् एव जन्म स्याद् ब्रह्मणो व्यवहारस्य ग्रहण ग्रहणद्वारा भावात् सत्त्वप्रसङ्गः। दृष्टं च रज्जुसर्पादीनाम् अविद्याकृतमाया बीजोत्पन्नानां रज्ज्वाद्यात्मना सत्त्वम्। नहि निरास्पदा रज्जुसर्पमृगतृष्णिकादयः क्वचित् उपलभ्यन्ते केनचित्। यथा रज्ज्वां प्राक् सर्पोत्पत्तेः रज्ज्वात्मना सर्पसन्वय आसीत्। एवं सर्वभावानामुत्पत्तेः वाक्प्राणबीजात्मनैव एव सत्यम् इत्यतः श्रुतिः अपि वक्ति ब्रह्मैवेदम् आत्मा एव इदगम आत्मा एव इदम् अग्र आसीत इति।
सर्वं जनयति प्राणः चेतोंश अंशून् सर्वजनयति प्राणः चेतोन अंशून् अंशवः इव रवेः आत्मकस्य पुरुषस्य चेतोरूपा जलार्कसमाः जलार्कसमाः प्राज्ञ तैजस विश्वभेदेन देवतिर्यगादिदेहभेदेषु विभाव्यमानाः चेतो अंशवः ये तान् पुरुषः पृथक विषयभाव विलक्षण अग्निविस्फुलिंगिवत् लक्षणात् जलार्कवच्च जीवलक्षणांस्त्वरा सर्वभावान् प्राणो बीजात्मा जनयति। यथोर्णनाभिः यथाग्नेः क्षुद्रा विस्फुलिंगाः इत्यादि श्रुतेः। सो नहीं निरास्पदा रज्जु सर्प मृग तृष्णिका आदयः क्वचित उपलभ्यन्ते केनचित्। इस विषय पर चर्चा हो रही थी कि भ्रम की उत्पत्ति तभी हो सकती है जब कोई वस्तु वहां पर वास्तव में होवे। रज्जु पर सर्प का जो भ्रम है वो तभी हो सकता है कि वहां पर रज्जु जैसा कुछ, सर्प जैसा कुछ पड़ा हुआ हो। अगर रस्सी ना पड़ी हो तो सर्प का भ्रम हो सकता है। जरा सोचो आप, यदि रस्सी ना पड़ी हो तो क्या सर्प का भ्रम हो सकता है? इसका मतलब सर्प के भ्रम के होने के लिए रस्सी तो होनी चाहिए, है ना? बिना रस्सी के सर्प का भ्रम पैदा नहीं हो सकता। तो सत्य क्या है? बोले रस्सी जो भ्रम पैदा हुआ वो गलत है, लेकिन भ्रम के पैदा होने के लिए भी कुछ होना चाहिए। बन गया। यदि जगत एक भ्रम की स्थिति है तो जगत के पीछे भी कोई होना चाहिए, बना ना। इसलिए कल एक पंक्ति बोली गई, निर अधिष्ठान कुतः भ्रांति।
अध्यस्त तभी दिख सकता है जब कोई अधिष्ठान तो होवे। कोई कहे कि अध्यस्त का दर्शन भी हो रहा है लेकिन कोई अधिष्ठान नाम की चीज है नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? इसलिए कल मैंने आपसे निवेदन किया कि एक ऐसा भ्रम बतावें जिसका कि कोई अधिष्ठान ना होवे लेकिन अध्यस्त होवे। सोचो जनाब, अध्यस्त होवे और अधिष्ठान ना होवे, स्वप्न भ्रम की स्थिति तो नहीं है ना? हाँ, नीलिमा भी तब दिखती है जब उसके लिए पहले आकाश ना होवे और नीलिमा दिख जाए। नीलिमा के दर्शन के लिए आकाश का होना तो वहीं तो भ्रांति होगी। इसका मतलब आकाश है, खंबे में भूत। हाँ भाई, यदि खंबा ही ना होवे तो भूत का दर्शन नहीं है। सोच के देखो आप, यदि खंबा ही ना होवे तो भूत का दर्शन कहाँ से होवे? जब खंबा है बोले तब भूत का दर्शन है। बनती नहीं बात। अगर जगत की भ्रम की स्थिति आ रही है, इसका मतलब जगत के पीछे भी कोई अधिष्ठान होगा, और जो अधिष्ठान है वह सत्य है, जो अध्यस्त है वो मिथ्या है। मेरे ख्याल से बात क्लियर हुई होगी। अध्यस्त दिखता ही तब है, हाँ, अध्यस्त दिखता ही तब है, बोलो जी, जब नजर अधिष्ठान पर न होवे। देखो जरा ध्यान से आप, जिसको खंभा दिखता है उसको भूत नहीं दिख सकता, उसको पता है कि ये खंभा है। जिसको ये दिखता है कि ये रस्सी है, तो रस्सी सर्प कहाँ से हो सकती है? तो रस्सी का अग्रहण सर्प के ग्रहण का कारण बनती है।
क्या बोला गया? रस्सी का अग्रहण सर्प के ग्रहण का कारण बनती है। अधिष्ठान के अग्रहण के परिणाम स्वरूप अधिष्ठान के ज्ञान न होने के कारण ही अध्यस्त का ज्ञान है। सो आपसे निवेदन ये किया कि जो लोग बोलते हैं इस दुनिया में कुछ भी सत्य नहीं है, बौद्ध बोलते हैं ना इस दुनिया में कुछ भी सत्य नहीं है, इसके पीछे भी कोई होना बोलो जी चाहिए, कोई तो होवे। बिना आस्पद के, बिना अधिष्ठान के कोई चीज पर अध्यस्त नहीं हो सकता। मेरे ख्याल से ये बात, इसमें कोई शंका है? कोई शंका इस बात में? तो इसलिए ये लाइन देखिएगा, नहीं निरास्पदा, मिल रहा है चालीसवें पेज पर पहली लाइन है, नहीं निरास्पदा। निरास्पदा मतलब कोई आश्रय होना चाहिए। नहीं निरास्मदा रज्जु सर्प मृग तृष्णिका, हो सकता है आपके दिमाग में और भी चीज आए, इसलिए क्या लिख दिया आदयः। रज्जु सर्प का दृष्टांत, मृग तृष्णिका का उदाहरण, कुछ भी आवे आदया क्वचित उपलभ्यन्ते केनचित, क्या हो सकता है? बोले कभी नहीं हो सकता। रज्ज्वाम उल्टा, देखो जी अब बाजी पलटती है कैसे। अध्यस्त के दिखने के पहले ही अधिष्ठान का अस्तित्व होना चाहिए, है ना। सर्प के दर्शन के लिए रज्जु का पहले ही होना, बोलो जी, जरूरी है। जगत के भ्रम की उत्पत्ति के लिए पहले ही किसी अधिष्ठान, किसी सबस्ट्रेटम का होना तो जरूरी है, बना। तो अध्यस्त के पहले ही कौन होना चाहिए? अधिष्ठान। इसलिए बोलते हैं रज्ज्वाम प्राक सर्पोत्पत्ते है, सर्प की उत्पत्ति के पहले ही है कौन? रज्जुआम। रज्जुआम प्राक, प्राक मतलब पहले, तो रज्जु तो पहले ही है, लेकिन पहले होने के बाद भी मुझे उसका ज्ञान नहीं है, इसलिए मैंने क्या दर्शन किया? सर्प। तो रज्जुआम प्राक सर्पोत्पत्ते ही रज्जुआत्मना सर्पः सन्व आसीत, तो रज्जु तो पहले से थी, एवं सर्वभावानाम, देखो जी विषय पे आ गए अपने। इसी तरह से सभी भावों की उत्पत्ति के पहले, सभी भावों की उत्पत्ति मतलब विश्व, तेजस और प्राग, ये भी ना समझ में आए तो समझना जीव। ये सब हैं कौन? जीव। इनके पहले ही वो होना चाहिए। सर्वभावानाम उत्पत्ति है प्राक, देखो जी वहां भी आया था ना, पहले रज्जु था प्राक, प्राण बीजात्मनैव सत्वम, बीज रूप में तो कुछ होना पहले से चाहिए। इसीलिए श्रुति कहती है ब्रह्मैव एव इदम, जब यहाँ कुछ नहीं था तो यहाँ ब्रह्म ही था, ये ब्रह्म ही है। देखो जी, आत्मा एव इदम अग्र आसीत, ये जो दिख रहा है इसके पहले कौन था? आत्मा ही था। हालांकि ये बृहदारण्य छांदोग्य की श्रुति है, बृहदारण्य है, विषय वहां का है कि जब ये क्यों बोल दिया कि आत्मा एव, जरा देखना ये श्रुति, इस पर बहुत चर्चा हुई होगी। आत्मा एव इद, आत्मा एव मतलब ही, इदम मतलब यह, अग्र मतलब पहले, आसीत मतलब था। इसके पहले आत्मा ही, बोलो तो बोले था क्यों बोल दिया, अब नहीं है क्या? था क्यों बोला? था तो उसके लिए बोला जाता है, बोलो जी, जो अब नहीं है। आप बोलते हो इसके पहले आत्मा था, तो अब कहां है? क्या उत्तर देंगे? चैतन्य की एक ऐसी स्थिति थी जब उसमें कुछ मिलावट नहीं थी। जब चैतन्य में एकदम मिलावट नहीं है, उस समय चेतन का जो नाम होता है वो सन मात्र होता है। This is technical term, क्या बोलते हैं? सन मात्र। सन मात्र मतलब उस समय कुछ भी मिलावट, मिलावट नहीं मतलब न अंतःकरण है, न ज्ञानेंद्रियां हैं, न कर्मेंद्रियां हैं, न पंचमहाभूत हैं, मतलब फाइव एलिमेंट्स की भी उत्पत्ति नहीं हुई है।
पंच महाभूत की भी उत्पत्ति नहीं हुई। इसको आपने पढ़ा होगा पंचीकरण। मतलब पंचीकरण नाम की चीज हुई नहीं, अंतःकरण नाम की चीज है नहीं, ऐसी स्थिति में भी वो था। लेकिन अब क्या हो गया? पंचीकरण होने के बाद जगत की भी उत्पत्ति हो गई। तो पहले क्या था? पहले आत्मा था, जगत अब क्या रह गया? आत्मा है और जगत भी। इसलिए इसको बताने के लिए पहले बोलते हैं पहले आत्मा था, लेकिन अब कौन आ गया? इसके साथ कौन आ गया? जगत भी। बोलते ना पहले वह शुद्ध था, इसका मतलब अभी नहीं है क्या? है, लेकिन अब वह स्थिति नहीं रह गई, अब वह स्थिति नहीं रह गई जो पहले थी। समझ में आती है बात? जब ये जगत नहीं था तब चैतन्य अपने आप में स्वयं था, ठीक है। अब चैतन्य के साथ कौन है? इसका मतलब दोनों का क्या हुआ है? मिश्रण हो गया है। तो पहले की स्थिति को क्या कहा जाता है? आत्मा था। इसका मतलब ये नहीं कि आत्मा अभी नहीं है, आत्मा अभी भी है, लेकिन आत्मा के साथ, चैतन्य के साथ जगत का भी संयोग हो गया। तो ब्रह्मैवेदम, जरा श्रुति पे आना आपके। अब बोलते हैं दूसरी लाइन प्रारंभ करते हैं। प्रभवः सर्वभावानां सतामिति विनिश्चयः सर्वं जनयति प्राणः। बोले सर्वं जनयति प्राणः, उसने जना, उसने बनाया, सबको बनाया। कौन बनाया, किसने बनाया और क्या बनाया? सर्वं जनयति प्राणः, उसने बनाया। किसने? बोले प्राण ने। क्या बनाया? बोले सर्वम, सर्व को बनाया। अब देखो इस पे भाष्यकार क्या कहते हैं। सर्वम जनयति प्राणः चेतोंश, देखना ध्यान से इस भाष्य, चेतोन अंश अंशून अंशवः इव बनाया, इसका मतलब लेना चाहिए ऐसे बनाया जैसे सूर्य की रश्मियां, मिल गया। अंशवः इव रवेः, रवेः मतलब सूर्य की, सूर्य की किरणें। आत्मकस्य पुरुषस्य चेतो रूपा, देखो जी, जिसको बनाया वो पुरुष कैसा है?
जो बनाया वो कैसा है? चेतो रूपा। चेतो रूपा से ये कहना चाहते हैं वह, वह निर्जीव नहीं है, वह सजीव है। ठीक है, चेतो रूपा से क्या अर्थ लेना चाहिए? वह निर्जीव नहीं है, वो कैसा है? सजीव है। ठीक है ना। बोले इसका उदाहरण, जलार्क समाह प्राज्ञ तैजस विश्व भेदेन देव तिर्यक आदि देह भेदेशु विभाव्यमानः। उस चैतन्य को प्रकट होने के लिए देह की जरूरत है। मेरे ख्याल से ये, ये फंडामेंटल आपका क्लियर हो चुका होगा। चैतन्य सब दूर होने के बाद भी हो सकता है आपको नजर न आवे, क्योंकि चैतन्य को प्रकट होने के लिए एक सतह की आवश्यकता है। और सतह क्या है? वो तीन प्रकार की देह है। तो वो भाष्यकार ने बताया देह तीन ही हो सकती हैं। कौन सी? देव। देव मतलब देवता लोगों की। तिर्यक, तिर्यक मतलब जीव जंतु, और कौन रह गया? मनुष्य। तो ये बोलते हैं ना, सबसे नीची योनि, बीच की योनि और सबसे, इन तीनों योनियों में कौन गया है? शरीर। शरीर का तो अन्वय है ना, मनुष्य के पास भी शरीर है, पशु के पास भी शरीर है, हाँ, और देवता के पास भी शरीर है। उस चैतन्य ने अपने आप को प्रकट करने के लिए, हाँ, देह में प्रवेश किया। हो गया ना, देव तिर्यक। अच्छा जी, अब वो समझ में कैसे आवे? उसने अवस्थाओं के रूप में अपने आप को जनवाया। किसने? उसी चैतन्य ने जिसने देह में प्रवेश किया। अब वो पता कैसे लगे? तो बोलते हैं प्राज्ञ तेजस विश्व भेदेन। वही चैतन्य प्राज्ञ बनकर, विश्व बनकर, तेजस बनके हमारे सामने आता है। हो गया ना। तो कल इसका उदाहरण दिया गया था, जल में सूर्य का प्रतिबिंब। जैसे चेतो रूपा कहने से मैंने आपसे बोला कि कहना ये चाहते हैं कि जीव जो है वो चेतन है, मतलब निर्जीव नहीं है। कैसा है? इस दृष्टांत से ये कहना चाहते हैं कि वह आभास रूप है। ध्यान रखना, जीव आभास रूप है, पारमार्थिक रूप से सत्य नहीं है। प्रतिबिंब का क्या हाल है?
वो भी आभास आभास
पकड़ में आता है ना? तो आभास मतलब क्या समझे आप? आभास कहने का अर्थ क्या हुआ?
दिखता है।
मतलब वो दिखाई देता है, भासमान है, लेकिन है नहीं। इसको मैंने आपको एक लाइन बोली थी, भासमान है विद्यमान नहीं है। ध्यान से इन शब्दों पर देखना, भासमान है लेकिन विद्यमान मतलब क्या हुआ? ऐसा दिखता है कि ये है, लेकिन वास्तव में वहां पर वो है नहीं। जैसे कि बाल्टी में जो सूर्य दिखाई देता है वो वहां पर, वो वहां पर है नहीं, लेकिन दिखाई। ऐसी स्थिति को जब वह दिखाई देता है और नहीं है, ऐसी स्थिति को बोलते हैं आभास। वास्तव में चैतन्य का कोई प्रतिबिंब नहीं है, लेकिन हमें हर देह में कुछ सजीवता दिखाई देती है। तो कहा गया ऐसा समझो उसी चैतन्य का ये सब क्या है? आभास है। इन शब्दों से कहा क्या जा रहा है वो समझना। चेतो रूपा से कहा गया कि वह निर्जीव नहीं है, वह सजीव है। तो जलार्क प्रतिबिंब से कहा गया कि वह पारमार्थिक नहीं, वो आभास रूप है। कौन? जीव। तो ये समझना जीव आभास रूप है। और इसी को एक सुंदर सा शब्द दिया गया, चिदाभास। सुना आपने ना? चिदाभास। चिदाभास किसके लिए है? जीव के लिए।
इसमें कोई समस्या? दो चीजें बोली, चेतो रूपा बोले वो निर्जीव नहीं है, वो सजीव है। जलार्क सूर्य बोले वह जीव आभास रूप है। विभाव्यमानाः, देखो जी, विभाव्यमाना से बोलते हैं, हाँ, वो दिखाई भी देता है, प्रकाशित भी हो रहा है। ऐसा नहीं कि वो दिखाई नहीं देता, वो प्रकाशित नहीं हो रहा है। आभास रूप होने के बाद भी वो प्रकाशित भी हो रहा है, सबकी नजर में भी आ रहा है। तो अब, अब इस लाइन को पूरा देखना। रवेः चिदात्मकस्य पुरुषस्य चेतोरूपा जलार्क समाः प्राज्ञ तैजस्विश्वभेदेन देव तिर्यक आदि देह भेदेषु विभाव्यमानाः चेतोंशवः ये तान पुरुषा पृथक विषय भाव विलक्षण अग्नि विस्फुलिंगवत लक्षणाः जलार्कवत। अब ये क्या कहा जा रहा है, ये इस शब्द की व्याख्या है, सर्वम जनयति प्राणः। पता नहीं आपका ध्यान गया है कि नहीं। चेतोन शून्य पुरुष पृथक, पृथक का क्या अर्थ होगा? यहां पर पृथक का क्या अर्थ किया जाएगा? क्या पृथक है? अब ये लाइन टेक्निकल है, थोड़ा ध्यान से समझना। उपाधि की दृष्टि से जगत है, उपहित की दृष्टि से जीव है। ध्यान से समझना जरा। उपाधि और उपहित, मेरे ख्याल है ये शब्द क्लियर हो गया होगा। ये शब्द है, आता है ना, एक हो गई उपाधि और उसमें जिसकी उपाधि है, दैट पर्सन, दैट ओनर, उसका नाम क्या कहलाएँगे? उपहित। जैसे आप हो गए मान लीजिए अध्यापक, तो अध्यापक क्या हो गया? एक उपाधि। जो उस उपाधि में है वो पर्सन, उसका नाम क्या हो गया? उपहित। उपाधि की दृष्टि से जगत है, ठीक है। उपहित की दृष्टि से हाँ जीव है। सोचो जरा क्या कहा गया है।
उपाधि की दृष्टि से जगत है, उपहित की दृष्टि से हाँ जीव है। क्या समझ में आता है? एक दृष्टांत दिया गया कि आगे खुद ही इसमें बोला हुआ है, यथोर्ण नाभि, यथोर्ण जो मकड़ी है, जाला भी कौन बनाती है? तो कहा गया कि जाले का जो एफिशिएंट कॉज है, अनमटेरियल कॉज, वो सेम है। ये बात समझ में आती है? जाले का निमित्त कारण और जाले का उपादान कारण एक ही है। ये बात एकदम स्पष्ट है। जाले को, वो जाले को बनाने वाली कौन है और वो जाला भी किसने बनाया? यही एक अजूबा उदाहरण है बस आपके यहाँ, जहाँ की निमित्त कारण और उपादान कारण दोनों efficient cause and material cause. स्वप्न तो अपना ही उदाहरण, अपने अलावा, अपने अलावा। अच्छा जी, जाला किसकी प्रधानता से है? सोच के देखना जरा। एक हो गई मकड़ी और एक हो गया जाला। जाला उपाधि की प्रधानता से है तो मकड़ी, बोलो जी, हुआ। जाला उपाधि की प्रधानता से है तो मकड़ी स्वयं उपहित की प्रधान, उपहित मतलब जो उस उपाधि में गया हुआ है। जगत की उत्पत्ति ईश्वर की उपाधि के कारण है। वो विश्व है, वो विराट है, उसकी ऐसी उपाधि है, उस उपाधि के कारण जगत है। लेकिन उपहित जो है वो कौन है? वो है जीव, वो है चेतन। जरा इस थॉट को समझना महीन है, खुल जाए तो बहुत आसान है ये समझना जगत को। हम सब उपहित की प्रधानता से हैं। आखिर जीव को किस दृष्टि से देखते हैं? आखिर जीव को क्या कहा गया? चेतन। चेतन किस दृष्टि से? जीव चेतन है किस दृष्टि से?
सोचो आप, उपाधि की दृष्टि से कभी भी आप चेतन बोलो जी हो नहीं सकते। सोच के देखो आप, जीव चेतन तब तक नहीं हो सकता जब तक उसकी निगाह किस पे बनी हुई है? उपाधि पर। और उपाधि की दृष्टि से कभी नहीं हो सकता। पता नहीं ये बात आपको पहले भी बोली होगी। जब वेदांत ये कहता है कि तुम ही ईश्वर हो, ये कहा जाता है ना, तुम ही ब्रह्म हो, ये तो कहा गया है ना, तो तुम ही ब्रह्म हो किस दृष्टि से बना ना? उपाधि की दृष्टि से भेद है। तुम ईश्वर कहां से हो सकते हो? वो पूरे ब्रह्मांड का मालिक, उसके पास अनादि काल से इतनी सारी शक्ति है, बीज है, वीर्य है, प्रकाश है, ज्ञान है, पराक्रम है। उस दृष्टि से देखा जाए और आप बोलो कि मैं भी क्या हूं, बोल के देखो आप। जब व्यक्ति कहता है कि तुम ब्रह्म कैसे हो सकते हो, तो इसका मतलब उसकी जो दृष्टि है वो कहां पे लगी हुई है? तो उपाधि की दृष्टि से तो भेद है ही, लेकिन उपहित की दृष्टि से जब एक बड़ा पुलिस ऑफिसर और एक छोटा कांस्टेबल, उन दोनों में जो उपहित है वो एक है, अलग क्या है उनकी, लेकिन दोनों में गया पर्सन जीव चेतन की उपहित की दृष्टि से है, उपाधि की दृष्टि से। बहुत ध्यान से इस चीज को देख। हम और आप ज्यादातर ध्यान में उपाधि की ओर देखते हैं, उपहित की ओर नहीं देखते। सोच के देखना। अच्छा, प्रैक्टिकल, मैं ब्रह्म हूं कहते ही अब क्या सोचा आपने? मैंने ऐसा ही बोला, मैं ब्रह्म हूं। अब क्या गया? ब्रह्म मतलब व्यापक। तो व्यक्ति पहले ही सोचता मैं सब दूर गया हुआ हूं, क्योंकि मैं कैसा हूं। अब देखो आप निगाह किस पे गई? उपाधि पे गई ना। मैं सब दूर हूं, तो मैं पर निगाह ना जाकर निगाह किस पे गई? सब दूर।
पकड़ में आ रहा है? ये नहीं सोचा कि उसमें जाने वाला जो तत्व है वह मैं हूं। जो अल्प में गया, जो क्षुद्र में गया, जो महान में गया, जो तुच्छ में गया, वो जाने वाला मैं हूं। आ रही ना बात समझ में? तो उपाधि की दृष्टि से जगत है। अच्छा जी, और बिना उपाधि के जगत, मैं आपको दिखाऊं इसका उदाहरण। जब आपकी रात की नींद में आपकी कोई उपाधि नहीं होती तो आपके लिए, बोलो जी, होता है। जगत आया कब? जब मैं कुछ बनता हूं। जब मैं कुछ हूं ही नहीं तो जगत कहां से? सोच के देखो आप जरा। मैं चेतन हूं, इसमें जगत आ ही नहीं सकता, क्योंकि मैं चेतन उपहित की भाव से कहा गया, ना कि उपाधि की दृष्टि से। अच्छा, उपाधि, अब इसको आप समझना, उपाधि की दृष्टि, उपाधि कहां से आ गई? शरीर जड़ है, अंतःकरण जड़ है, अंतःकरण में वह प्रतिबिंब पड़ा, यहां से सजीवता आना प्रारंभ हुई। मैं स्टार्टिंग बता रहा हूं, चेतनता का प्रारंभ नहीं। मैं उसके पहले एक वाक्य बोल दूं, सजीवता और चेतनता दो अलग-अलग चीजें हैं। सजीवता और चेतनता, मैं इसको एक ही मत कर देना। ये नहीं कहा जाता कि मैं सजीव हूं, कहा क्या जाता है, मैं, मैं चेतन हूं, माना ना। जब उसका प्रतिबिंब पड़ा, और क्यों पड़ा? व्यवहार के योग्य अंतःकरण बनने के कारण। बस जो भी चेतनता का आदान प्रदान हो रहा है ना, ये सिर्फ किसके कारण है? व्यवहार योग्य अंतःकरण को बनाने के लायक। अदरवाइज तो अंतःकरण भी अपने आप में क्या है? जड़ है। उस चैतन्य के प्रकाश के कारण ये व्यवहार के योग्य, बोलो जी, बन गया। मुर्दा व्यवहार नहीं कर सकता, जिंदा व्यक्ति व्यवहार कर लेता है। तो उस सेंट्रल थीम पर रहना, उपाधि की दृष्टि से जीव है, उपाधि की दृष्टि से जगत है, और उपहित की दृष्टि से बोलो जी जीव है। जैसे कि जैसे जाला उपाधि की दृष्टि से है, उपहित की दृष्टि से मकड़ी है। उपहित की दृष्टि से मकड़ी है, आ रहा है, और उपाधि की दृष्टि से बोलो जी जाला है। इसी तरह से उपाधि की दृष्टि से जगत है, तो उपहित की दृष्टि से बोलो जी वो चेतन है। कौन? यही विश्व, यही प्राज्ञ और यही तेजस हुआ ना। आखिर विश्व, प्राज्ञ, तेजस ये हैं क्या? उपाधि। उपाधि किसकी? प्राज्ञ मतलब सुषुप्ति की उपाधि, यही तो है। तेजस मतलब क्या? स्वप्न की उपाधि लगा दी। विश्व मतलब जागृत की। तो ये उपाधि की दृष्टि से ही तो है, उपहित की दृष्टि से कहां है? उपहित की दृष्टि से तो प्राज्ञ, विश्व और तेजस तीनों चेतन है। उपहित की दृष्टि से ये तीनों चेतन हैं, हो रहा है? वरना तो ये तीनों तो जब आपको ये इसीलिए कहा गया कहीं ये ध्यान मत करना कि मैं प्राज्ञ हूं, मैं विश्व हूं, तो ध्यान उपहित का नहीं हो रहा है, ध्यान किसका हो रहा है? उपाधि का हो रहा है। वह तो, तो ये जो बोला गया ना पृथक पृथक, उपाधि की दृष्टि से जगत, उपहित की दृष्टि से जीव, इनको बनाया किसने दोनों को? सर्वं जनयति प्राणः, उसी बीज रूप प्राण कौन? चेतोंशून। चेतोंशून, चेत की जो बोला गया अंशु रश्मियां, उन्होंने ही क्या किया? इस जगत को बनाया, इस जीव को क्या किया? बनाया। मतलब ये उसी का क्या है? आभास रूप प्रतिबिंब हमें दिखता है।
जरा पूरा श्लोक देख लीजिए आप, एक एक शब्द इसका अपने आप से। प्रभव सर्वभावानां सतामिति विनिश्चयः। सर्वं जनयति प्राणः। शीतोंशून पुरुष पृथक। हो गया ना? तो भाष्य भी यहाँ पे समाप्त होता है। सर्वभावान प्राणो बीजात्मा मिले हैं? बीजात्मा, बीजात्मा मतलब वही चेतन। जनयति यथोरणनाभिः, जैसे एक मकड़ी बनाती है। यथा अग्नि क्षुद्राः विस्फुलिंगाः इत्यादि श्रुते है, जैसे एक अग्नि से क्या निकलते हैं, बहुत सारी क्या निकली और वो सब चिंगारियां कहाँ चली आईं, उसी अग्नि में। अब बोलते हैं जो ये जगत है इसकी छह दृष्टियां हैं देखने की। सात मैं देखता हूं जहां तक मुझे समझ में आया। विभूति ही विस्तारः ईश्वर सृष्टि ही इति सृष्टि चिंतिकाः मन्यन्ते तु परमार्थ चिंतकानां सृष्ट्वादरः इत्यर्थः। ये जो चिंतक लोग हैं सृष्टि के, ये मानते हैं कि ये सृष्टि ईश्वर की विभूति का विस्तार है। अब इसमें छह वाद हैं, छह दृष्टियां हैं, ये मैं आपसे बाद में डिस्कस करूंगा इसमें क्या क्या है। एक तो है विभूति ही, प्रसवम तु अन्ये मन्यन्ते सृष्टि, स्वप्नम आयासम रूपम सृष्टि अन्य। अब छह लोग छह तरीके से इस सृष्टि की क्या करते हैं, व्याख्या करते हैं। तो कोई बोलता है इच्छा मात्रम, कोई बोलता है कालात, ये आगे के श्लोक हैं, मैं इनको संक्षेप में कल ले ले रहा हूँ। कालात प्रसूतिम, कोई बोलता है काल की प्रसूति है, कोई बोलता है भोग के लिए हैं, कोई बोलता है क्रीड़ा के लिए हैं, कोई बोलता है भगवान के बनाए हुए हैं। ये छह लोग हैं जो इस जगत के प्रति ये छह दृष्टियां हैं। तो ये आपकी सातवीं, आठवीं और नौवीं कारिका में ये आ जाएगा। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।